नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल जानकारी में आपका स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में ऐसा करने से आप फिर से हो सकती है वजन, जान ये कैसे के बारे में बताएंगे। अगर आप जानना चाहते है तो इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखते रहे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल जानकारी सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसे तुरंट सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपून जानकारी वाले विडियो रोजाना लेकर आते रहते हैं, यून संबंधों को लेकर कई बार हमारे मन में ख्याल आता है कि काश हमारी यूनी पहले की तरह ही एक दम सिकुड़ी हुई तथा टाइट हो, किन्तु लगातार सं रहे है ऐसे कुछ उपाई जिनसे आप फिर से वजिन बन सकती है, वजिन शब्द से तातपर्य यूनी के टाइट होने से है, वजिन का अर्थ हंच्वा भी होता है, अगर आपने किसी के साथ संभोग किया है तो आप वजिन नहीं हो सकते, इसी के साथ हम आपको बता दे की फिर से वजिन बनने के लिए आज तक कोई दवाई नहीं बनी है, धिलापन यूनी में नहीं, बलकि पेलविक प्लो की मांस्पेशियों में आता है, जिसे बिना दवाई के योग द्वारा भी दूर किया जा सकता है, यूनी को टाइट बनाने के लिए कुछ खास तरिके के फिर से वजिनिटी प्राप्त करने के लिए महत्वपून होते है, इसके अलावा इसका सबसे महत्वपून तरीका है और्गाजम प्राप्त करना आप जितना और्गाजम प्राप्त करते है उतना ही संकुचन आपकी योनी की मांस्पेशियों में होता है, जो आपकी योनी को सिकुरने में मदद करती है. जितना ज़्यादा आप और्गाजम प्राप्त करती हैं, उतनी ही ज़्यादा आपकी पेल्विक फ्लो मांस्पेशिया टोन होती है. कीगल एक्सरसाइज भी आपकी वजिनिटी को लोटाने में मददगार साबित होती है. सामान्य तोर पर जब जिवार मोटी होती जाती है. जिसको हम सामान्य तोर पर कम नहीं कर सकते हैं. इसी के साथ योनी का लचीलापन भी खत्म हो जाता है. जिसके लिए कीगल एक्सरसाइज जरूरी होती है. जिससे आप अपनी योनी को फिर से लचीली कर सकती है. और बहतरीन संभोग का सुख प अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल जानकारी सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंट सब्सक्राइब कर ले. क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपून जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं. मिलते हैं अगले वीडियो में त तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों.